हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल sunny sir के एक नए क्लास में। आज जो है आप लोगों का इतना सारा डिमांड देखने के बाद आखिर जो है आज का डिमांड जो है आपको पूरा किया जा रहा है। डिमांड क्या है तो डिमांड कि सर हिंदी के Chapter और जो writer name है तो राइटर के बताइए कि कब जन्म हुआ, कब मृत्यु हुआ, और उसको जिस प्रकार आपने ट्वेल्थ को याद करवाया उसी प्रकार हमको कब याद करवाइएगा। तो आज ही याद करवाएंगे। आज जो है गद्य खंड का है, यानी कि गद्य खंड में हिंदी में लगभग जो है बारह Chapter हैं शिक्षा और संस्कृति तक, तो इन सभी को याद करवा देंगे। और कल जो है वीडियो आएगा तो उसमें जो है काव्य खंड का जो बारह Chapter है उसमें याद करवा देंगे। उसके बाद जो है नेक्स्ट जो टॉपिक्स आएगा वो इंग्लिश के Chapter और writer name से और उसके जन्म और मृत्यु से आएगा। तो आप लोग नए हैं तो जुड़ जाइए और जितना लोगों तक आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं वो शेयर कर, करिएगा, लाइक भी कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा, लेकिन अभी नहीं, जब तक ये आपको याद नहीं हो तब तक नहीं। तो चलिए आज के इस वीडियो में याद करते हैं इन सभी को, क्योंकि इन सभी से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और बहुत मात्रा में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो याद करना भी जो है ज़रूरी है। ऑब्जेक्टिव समझिए तो यही से जो है दस नंबर के प्रश्न पूछता है। तो पहला पहला जो है क्वेश्चंस क्या है, तो ले लेते हैं तनी क्वेश्चंस को कि श्रम विभाजन। देखिए यहाँ पे जो है पाठ के नाम लिखल है, यहाँ पे लेखक के नाम लिखल है, यहाँ पे जन्म है ये सब, और ये मृत्यु है, और ये जो है विद्या, यानी कि कौन सा पाठ जो है क्या है, कहानी है कि निबंध है कि का है। तो पहला श्रम विभाजन और जाति प्रथा। श्रम मतलब काम, तो श्रम विभाजन और जाति प्रथा क्या है अब बताइए। तो एगो जो है निबंध है वो बाद में याद करेंगे। तो श्रम मतलब काम और विभाजन मतलब बंटवारा, तो काम के बंटवारा कौन करेगा, जेकर शरीर जो है भीम के तरह होगा, छोटा भीम देख ले होंगे तो भीम के तरह होगा, वही तो है जो काम का बंटवारा करेगा। यानी कि अब जेकर भीम के तरह शरीरे नहीं रहेगा वो कहेगा कि रे हई वाला कमवा तू करिए, हई वाला तू करिए, तो ओकरा मार के मुआ ही देगा सब, है कि नहीं। तो जेकर भीम के तरह शरीर होगा वही श्रम विभाजन करेगा, यानी कि श्रम विभाजन के राइटर भीमराव अंबेडकर। अब इनका जन्म कब हुआ था, तो अठारह सौ इक्यानवे में इनका जन्म हुआ था। ये कैसे याद करेंगे, तो देखिए अठारह साल में जो है भीम के तरह आपका शरीर होगा तब आप श्रम कर सकते हैं, यानी कि काम कर सकते हैं। और इक्यानवे केजी का वजन होना चाहिए, यानी कि शरीर एकदम भीम के तरह होना चाहिए। अठारह साल में इक्यानवे केजी का होइए तभी तो भीम के तरह लगिएगा। का बोले हैं फिर से, अठारह साल में इक्यानवे केजी का वजन का बनिए तब जो है आप भीम के तरह लगिएगा, तभी तो काम का बंटवारा कीजिएगा। यानी कि श्रम विभाजन के राइटर भीम, भीम आ कितना अठारह साल में इक्यानवे के जी के, अठारह सौ इक्यानवे में उनका जो है जन्म हुआ था। अब बताइए भीम के तरह अठारह साल में तब बन गए, इक्यानवे के जी के हो गए तो अब ये जो है छप्पने साल तक आप भीम के तरह दिखाई दीजिएगा, काहे कि ओकरा बाद तब बूढ़ा जाइएगा, तब भीम का भीम के तरह आप तो नजरों नहीं आइएगा। छप्पन साल के बाद कोई आपका बात मानेगा, बूढ़ा जाइएगा तो नहीं। तो छप्पन साल तक देखिए एक जो है लॉजिक है कि हम अगर 1800 के बोलेंगे तो उसका पूरा डेट याद करवाएंगे, और 1900 में जो है आखिरी, यानी कि आखिरी दो अक्षर बोलेंगे तो वो जो है 1900 में आप समझिएगा, ठीक है। तो 18 साल में इक्यानवे के जी वजन बनाइए, भीम के तरह बनिए, काम का बंटवारा कीजिए और छप्पन साल तक जो है आप भीम का असर जो है दिखा सकते हैं। और ये जो है एक निबंध है। निबंध क्या होता है पहले थोड़ा समझ लेते हैं। किसी टॉपिक्स पे कुछ लिखना निबंध कहलाता है। तो श्रम विभाजन यानी कि काम के बंटवारे पे श्रम विभाजन किया गया तो उस टॉपिक्स पे लिखा गया है, यानी कि निबंध है। तो काम का बंटवारा करना जो है निमन, निमन काम है, निमन से निबंध है, निमन काम है यानी कि निबंध। पहला याद हो गया। नेक्स्ट है बीस के दांत। बीस के दांत के राइटर कौन है? तो बीस कहाँ बनता है? बीस मतलब जहर। तो जहर नलिया में क्या बहता है? जहरे बहता है। नलिया में कितना कचरा है वो सब पी के देखिए तो जहरे नु है। तो नली में बहता है, नली यानी बीस के राइटर कौन हो गए? नली, नलिन विलोचन शर्मा। बीस कहाँ बहता है? तो नली में। तो बीस के दांत के राइटर नलिन विलोचन शर्मा। अब देखिए सोलह है, दो को बोलेंगे तो उन्नीस सौ में जाना है, ठीक है। तो सोलह है, तो सोलह साल में सबके दांत जो है बीसे के तरह होता है। केकरो बोलिएगा ना तो एकदम किटकिटा के बोलेगा, खिसिया के बोलेगा, चाहे लड़ाई उड़ाई करेगा तो दांते काट लेता है सब। <laughs> यानी कि सोलह साल से तो उन्नीस सौ सोलह में केकर जन्म? बीस के दांत के राइटर नलिन विलोचन शर्मा के जन्म। बीस के दांत सोलह साल में सबके दांत में बीस रहता है, तो उन्नीस सौ सोलह में जन्म नलिन विलोचन शर्मा का। और इकसठ साल यानी कि इकसठ साल जब होगा तो ओकर दांतवा रहेगा जी, इकसठ साल में तो बूढ़ा जाएगा तो दांते नहीं रहेगा, तो बीस के दांत का, तो उन्नीस सौ इकसठ में जो है इनका मृत्यु हो गया। अब बीस इकसठ साल में दांते नहीं रहेगा तो एक उन्नीस सौ इकसठ में मृत्यु। अब उन्नीस का है तो एगो कहानी है, यानी कि बीस के दांत का है तो एगो कहानी है कि लोग किसके बारे में क्या विचार रखते हैं उसी के बारे में लिखा गया है, तो कहानी है एगो, तो कहानी बीस के दांत कहानी है, हो गया याद। अब नेक्स्ट है कि भारत से हम क्या सीखें। तो भारत से जो है मैक्सिमम लोग सीखने का ही प्रयास करते हैं। फिर से एक बार सुनिएगा हम क्या कह रहे हैं। भारत से मैक्सिमम, मैक्स मूलर, भारत से मैक्सिमम लोग सीखने का प्रयास करते हैं, यानी कि ओकर राइटर कौन हो गया? Max Muller. भारत से मैक्सिमम लोग, बहुत सारा लोग जो है विदेश से आया और भारत से सीखा सब, तो मैक्सिमम लोग सीखने का प्रयास करते हैं। यानी भारत से क्या हम क्या सीखे के writer Max Muller. Max Muller अब राइटर याद हो गया। तो अब एक जन्म तो 1823 में, तो 18 से 23 साल तक जो है आदमी सीखे के प्रयास करता है, ओकरा बाद तो अपने उड़े लगता है सब, है कि नहीं। 18 से 23 साल तक जो है सीखने का प्रयास करता है, यानी कि मैक्स मूलर का जन्म जो है 1823 में हुआ।
और सीखता है सब जीरो जीरो, यानी भारत से क्या हम सीखें, तो क्या कहेगा, कोनो से पूछे भारत से क्या सीखे, जीरो, कुछ कुछ नहीं सीखनी है, यानी जीरो। तो उन्नीस सौ पूरा पूरी उन्नीस सौ में जो है इनका मृत्यु हो गया। कितना कितना एज में सीखता है सब? अठारह से तेईस के एज में सीखता है सब। का है कि पाँच साल जो है ना वो सीखने वाला एगो एजे होता है। तो अठारह से तेईस यानी अठारह सौ तेईस में जन्म किनका, तो मैक्स मूलर का। और जीरो कुछो नहीं सीखा पाँच साल में, यानी कि जीरो से उन्नीस सौ में जो है इनका क्या हुआ, तो मृत्यु हो गया। और ये जो है एक प्रकार का भाषण है। जैसे कि आपसे ही कोई पूछे कि भारत से हम क्या सीखें, तो हम जो है भाषण देवे लगेंगे कि भारत से हम ये सीखें वो सीखें, तो भाषण है भारत से हम क्या सीखें। नेक्स्ट है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो नाखून क्यों बढ़ते हैं, हजारी है हजारी, हजार साल पहले हूँ नाखून बढ़ता था और हजार साल तक बढ़ते रहेगा। हजार साल पहले भी बढ़ता था, हजार साल बाद भी जो है बढ़ते रहेगा। यानी कि हजारी प्रसाद द्विवेदी जो है नाखून क्यों बढ़ते हैं कि क्या हो गए, राइटर हो गए। और हाई देखिए सात लिखल है, तो ये सातों दिन नाखून वहाँ बढ़ते रहता है। आज का टीप बिहान बढ़ेगा, बिहान परसों, सातों दिन, हफ्ता के सातों दिन जो है नाखून बढ़ते रहते हैं। यानी कि उन्नीस सौ सात में जो है इनका जन्म हुआ। अब देखिए नौ लिखल है, नौ यानी कि उनासी, उनासी नाखून, नौ से नौ और नौ से नाखून, यानी कि उनासी में जो है इनका क्या हुआ, तो मृत्यु हो गया। नाखून जो है नौ, उनासी में जो है नाखून का मृत्यु हो जाता है, यानी उनासी साल में हमनिए के मर जाते हैं तो नाखून कौन चीज़ है, तो नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो हजार साल पहले भी बढ़ता था, आज भी बढ़ेगा। हजारी प्रसाद द्विवेदी और सातों दिन बढ़ता था। उन्नीस सौ सात में जो है इनका जन्म, और कब तक बढ़ेगा, तो उनासी साल तक, ओकरा बाद तो मर ही जाएंगे, तो उन्नीस सौ उनासी में जो है उनका मृत्यु। और नाखून क्यों बढ़ते हैं, इनके ये क्या है, तो एगो ललित निबंध है। क्या है, ललित निबंध है, याद हो गया। अब नेक्स्ट है नागरी लिपि। नागरी लिपि के राइटर हैं गुणाकार मूले। याद कैसे करेंगे, याद एकदम आइए ट्रिक के दादा से आप बात कर रहे हैं। तो <laughs> नागरी लिपि, नागरी मतलब नगर, नगर अब गांव से कई गुना अच्छा होता है नगर। फिर से फिर से फिर से, गांव से कई गुना, गुना गुणाकार मूले, गांव से कई गुना जो है अच्छा होता है नगर। यानी नागरी लिपि के राइटर गुना यानी गुणाकार मूले, राइटर हो गए गुणाकार मूले, याद हुए याद हुए। नेक्स्ट है पैंतीस, पैंतीस तो अब दो या नौ गुना नहीं, ऐसे कहता है कि दो गुना अच्छा होगा, नौ गुना अच्छा होगा, नहीं नहीं नहीं, पैंतीस गुना अच्छा होता है गांव से शहर। काहे कि शहर में सब सुविधाएं होती है। तो पैंतीस गुना यानी उन्नीस सौ पैंतीस में जो है जन्म के कर गुणाकार मूल्य के, आ कितना गुना नहीं होता है, तो दो या नौ गुना नहीं होता है, यानी कि दो हज़ार नौ में उनका मृत्यु, दो हज़ार नौ में उनका मृत्यु। और ये क्या है, तो एक प्रकार का निबंध है, यानी नगर के बारे में बताया गया है कि नगर कैसा होता है, इसमें भाषाएं कैसी बोली जाती है, तो इसी के बारे में बताया गया। तो ये जो है एक निबंध है, आप समझ गए होंगे और याद भी हो गया होगा।
बहादुर, बहादुर के राइटर हैं अमरकांत। अब बताइए, जो बहादुर आदमी होता है वो अमर हो जाता है सब, है कि नहीं। जितने भी बहादुर लोग भारत में पैदा हुए वो सब जो है अमर हैं। जैसे कि भगत सिंह आज भी जो है अमर हैं, हम लोगों के दिलों में अमर हैं। हम सिर्फ जो है ट्रिक याद करवाने के मकसद से बताते हैं, अगर कोई त्रुटि इसमें लगे आपको तो उसके लिए जो है क्षमा चाहते हैं। तो अमरकांत, बहादुर लोग जो हैं अमर होते हैं। बहादुर हम हैं, बहादुर आप हैं तो आप अमर रहेंगे, जिंदगी भर अमर रहेंगे। यानी बहादुर के राइटर अमरकांत अब अमर रहेंगे। तो बताइए पच्चीस पच्चीस साल से नब्बे साल तक जी गए तो अमर हो गए, यानी कि 25 साल से 90 साल तक जी गए तो अमर हो गए। तो देखिए 1925 में 25 साल से, यानी 1925 में इनका जन्म और 90 साल तक, यानी जोड़िए तो 1925 से 2014 नवासी साल होता है कि नहीं। तो नवासी साल जी गई तो हो गल अमर हो गई। काहे कि ये घड़ी तो आदमी सड़सठ अड़सठ साल जी ही सकता है, है कि नहीं। एगो वैज्ञानिक सर्च के अनुसार 67 ईयर्स जो है आदमी का मैक्सिमम जो है एज लिमिट है। काहे कि हम लोग भोजन बेकार कर रहे हैं ना, हम लोग जो है जंक फूड ज़्यादा खा रहे हैं, ठीक है। तो पच्चीस साल पच्चीस साल से नवासी साल तक जी गई, यानी कि 2014 में आपका जो है मृत्यु हो गया। किनका मृत्यु हो गया? अमरकांत का। अब 1925 में जो है जन्म हुआ। और ई का है तो एगो कहानी है। अब बहादुर एगो जो है चैप्टर पढ़िएगा तो एगो नौकर है, उसी का कहानी है। तो बहादुर कहानी है, बहादुर के बारे में बताया गया, कहानी है एगो। अब परंपरा का मूल्यांकन है, देखिए परंपरा का मूल्यांकन रामविलास शर्मा। अब परंपरा का हमनी के स्टार्ट कैले हली खो नहीं नहीं नहीं, तो वो सब जो है परंपरा कौन स्टार्ट कैले हले? रामे जी के समय से जो है परंपरा चलते आ रहा है। कौन जी के समय से? राम जी के समय से। तो राइटर कौन हो गए? रामविलास शर्मा। परंपरा कब से? राम राम जी के समय से, यानी परंपरा के मूल्यांकन के राइटर रामविलास शर्मा। याद हुआ चैप्टर नेम। अब चैप्टर नेम याद हो गया तो है देखिए बारह लिखल है, तो बारह से का तो परंपरा जो है हमनी के बारह साल से जो है समझने लगते हैं। बारह साल के पहले तो हमनी के एकदम छोट मोट बुद्धि रहता है, हमनी के कुछो कुछो कर देते हैं, लेकिन बारह साल के बाद जो है परंपरा समझने लगते हैं कि नहीं इसके साथ ऐसे पेश आना है, हई पूजा करना है, हऊ पूजा करना है, है कि नहीं। तो बारह साल की उम्र में यानी कि उन्नीस सौ बारह में के केकर जन्म, केकर परंपरा के मूल्यांकन रामविलास शर्मा के जन्म, रामविलास शर्मा के जन्म बारह साल से हम लोग परंपरा समझने लगते हैं, यानी कि रामविलास शर्मा के कर तो उन्नीस सौ बारह में जन्म। अब है कि दो हज़ार में, अब 2000 के नोट परंपरा निभावे में लगता है, लगता है कि नहीं लगता है। अब कोनो परंपरा जो है आ गया, मान के चलिए सरस्वती पूजा, तो ओकरा में 2000 से कम खर्चा होगा, है कि नहीं। तो परंपरा आप निभाइए तो 2000 लगेगा, यानी कि 2000 में केकर मृत्यु? रामविलास शर्मा के मृत्यु 2000 में। और ये का है एगो, तो एगो जो है ये निबंध है, है नु निबंध। नेक्स्ट है जित जित मैं निरखत हूँ, जीत जीत मैं निरखत हूँ, एगो जी, एक मान के चलिए एक बार हम जीत गए तो का कहलाएंगे? राजा कहलाएंगे। एकरा में के गो है? दू गो जीत, एगो जीत जीत तो दू गो जीत, एक बार जो जीतता है ओकरा राजा कहल जाता है, ये दो बार जीत रहा है तो का कहलाएगा? महाराजा। यानी कि जीत जीत मैं निरखत हूँ के राइटर पंडित बिरजू महाराज। पंडित, पंडित बिरजू महाराज क्या बजाते थे? कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, बड़ी आसान है। पंडित बिरजू महाराज क्या बजाते थे? तो दो बार जीतेगा तो वो क्या कहलाएगा? महाराजा। अब उन्नीस साल में एक बार जीतलई हो, उन्नीस साल में एक बार जीतलई तो राजा कहलतई, तो दुगुना कब जीततई? तो उन्नीस अड़तीस, उन्नीस दुना अड़तीस, तब न महाराजा कहलाएगा। यानी कि महाराजा के जन्म उन्नीस सौ अड़तीस में, याद हुआ? जीत जीत यानी कि दो बार जीता तो महाराजा यानी बिरजू महाराज राइटर। और कब अब जीत गया तो उन्नीस साल में एक बार जीता, तो दोबारा कब जीतेगा? अड़तीस साल में, यानी कि उन्नीस सौ अड़तीस में जो है उनका क्या हुआ? तो उन्नीस सौ अड़तीस में जन्म। इनके जो है मृत्यु का व्याख्या जो है नहीं किया गया है किताब में, तो करले नहीं गई है तो हम काहे याद करेंगे, जब किताब में नहीं दिले है तो क्वेश्चन कहाँ से पूछेगा, सिंपल सी बात है। अब ई का है तो एगो साक्षात्कार है, पंडित बिरजू महाराज के साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू के बारे में जो है लिखा गया है उस चैप्टर में, ठीक है। अब नेक्स्ट है अभिन्यु, इतना आसान कि अब का हम बताएं। अ से अभिन्यु और अ से अशोक वाजपेयी, अ से अभिन्यु और अ से अशोक वाजपेयी। तो अभिन्यु के राइटर अशोक वाजपेयी, अशोक वाजपेयी राइटर हो गए। तो अब अशोक वाजपेयी नमवे से लग रहा है कि इकतालीस बयालीस साल के होंगे, काहे कि अब की अहेने के तो नाम जो है एकदम हीरो के नाम पर रखा है, पहले अशोक का का नाम रखा था, तो अशोक यानी नामे से लग रहा है इकतालीस बयालीस साल के, यानी कि इकतालीस, उन्नीस सौ इकतालीस में इनकर जन्म। तो इका है एगो ललित निबंध है, अभिन्यो पे कुछ लिखा गया है, ललित निबंध लिखा गया है, ललित निबंध है अभिन्यो। अब ये हो गया। तो अब मछली, मछली, मछली बिना पैसा के देता वह किने जीवत। शुक्ल, शुक्ल यानी कि शुल्क लेगा, तो विनोद कुमार शुक्ल लेकर कहाँ होंगे? राइटर होंगे। मछली किने जाएंगे तो बिना पैसा के देगा नहीं, यानी शुल्क लेगा, यानी शुक्ल, विनोद कुमार शुक्ल जो है इसके राइटर हो गए। अब ई सैंतीस लिखल है तो मछलिया किनब तो डेढ़ सौ रुपये किलो है बबुआ। अब कहिए कहेगा कोनो कि एक सौ बीसो रुपये है, तो बढ़िया का मछलिया डेढ़ सौ रुपये किलो है, तो एगो आदमी यानी उन्नीस साल के एगो आदमी है वो पाभर खा सकता है, तो पाभर के ज-, कितना हो जाती रेटवा? सैंतीस रुपया कुछ पैसा होता ही, लेकिन सैंतीस रुपया हम लोग मान लेंगे कि उन्नीस साल के एगो आदमी है तो पाभर खा जाएगा, यानी कि सैंतीस रुपया लगेगा। तो मछली के राइटर कौन? विनोद कुमार शुक्ल, यानी शुल्क से मिलेगा। और कितना में मिलता है? तो सैंतीस रुपया में पाभर मिल जाता है। उन्नीस साल के आदमी उन्नीस सौ सैंतीस में का हो गई जन्म। आ एगो का है तो मछली पे एगो कहानी लिखल गई है जेकरा में तीन गो आदमी रहता है। वो कहानी जो है कितना आसान से हम पढ़ाए हुए हैं। अब नेक्स्ट है कि नौबत खाने में इबादत।
नौबत खाने में इबादत का है तो नौबत में खाना, यानी कोई आपको बुलाया तो उसमें जो है खाने जाना है, नौबत खाने में इबादत। तो खाने जाना है तो खाना में मिश्री जरूर रहता है। कहीं आप खाए होंगे ढाबा पे चाहे होटल में, तो खैला के बाद मिश्री आओ एगो सौंफ देता है कि खाइए, मुंह से जो है महक वहक जो है मीट उठ जाएगा। तो का देगा मिश्री। नौबत खाने में बुलाएगा तो मिश्री खिएबे करेगा। तो यतीन्द्र मिश्र राइटर होंगे किसके, नौबत खाने में इबादत के। आ खियाएगा नू तो सात बेरी आएगा सात बेरी जाएगा। आ चाहे खियला के बाद कहेगा कि सतहत्तर बार ही खाए आया है, सतहत्तर बार खाए आया है, यानी कि उन्नीस सौ सतहत्तर में का जन्म के कर यतीन्द्र मिश्र के। नौबत खाने में इबादत यानी कि नौबत में खाए जाएंगे तो क्या मिलेगा मिश्र। यतीन्द्र मिश्र राइटर आ कहेगा कि सतहत्तर बार खाही आवत ह, यानी उन्नीस सौ सतहत्तर में का कर जन्म। और ये जो है व्यक्ति चित्र है, व्यक्ति मतलब नौबत खाना में कोनो एगो व्यक्ति खाए जाएगा है नु, आदमी नु खाए जाएगा, व्यक्ति खाए जाएगा। तो नौबत खाने में इबादत का है तो व्यक्ति चित्र है। अब है नेक्स्ट कि शिक्षा और संस्कृति, तो ई तो ट्वेल्थों में रहा इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर। तो शिक्षा और संस्कृति, तो शिक्षा और संस्कृति कौन बना के रख गए हैं? महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जी नहीं रहते तो हमनी के शिक्षा का, हमनी के जो है अंग्रेजों के बंदिश बन के रहते हैं कि नहीं? तो महात्मा गांधी हम लोग के शिक्षा और संस्कृति दे के गए। अब इहू कोनो पूछेगा नु कि महात्मा गांधी के जन्म कब भइल था, तो अभी शर्म से डूब मरे वाला है। महात्मा गांधी के जन्म अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था, ये सब याद करे वाला है। अब मृत्यु कब हुआ था? तो तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था। अब बताइए कि आपको ये याद हुआ कि नहीं हुआ? नहीं याद हुआ एक बार आओ देख लीजिए, तुरंत आपके दिमाग में जब फिट होके वाला है। अब फिट हो गई होगा तो आपको क्या करना है, इसको अब शेयर करना है उन लोगों तक जिनको इनकी ज़रूरत है। अब कोनो कहेगा कि नहीं सर हम शेयर नहीं करम, नहीं तो हमारे दोस्तों वो पास हो जाए। अरे पागल, शिक्षा बांटे से शिक्षा जो है रुकता नहीं है, शिक्षा बढ़ता है। तो आप शेयर कीजिए, और शेयर नहीं कीजिएगा तो अगला वीडियो नहीं आएगा। काहे कि इस पे जो है कम से कम सौ गो लाइक आवे के चाहिए। शेयर कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाद कमेंट कीजिए कि आपको किस टॉपिक्स जो है हार्ड लगता है, यानी भारी लगता है, और उस पर हम आपको बताएंगे ट्रिक। आप ट्रिक के दादा से बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आप वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो देखने के लिए यहाँ तक थैंक यू।